हालो वर्किंग मॉम्स, हालो एब्रिबन, आज मैं हेल्दी रेसिपी लेके आई हूँ कि मूली से किस तरीके से आप पराटा बना सकते हैं और इसी डों से आप रोटी भी बना सकते हैं पुडी भी सेख सकते हैं तो चली इसकी रेसिपी देख लेते हैं तो हेल्दी पराटा ब इतना मसाला में ले रही है आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा जिंजर भी डाल सकते हो अब यह क्या हम आटे में गुथने वाले हैं इसलिए मूली में पानी है तो हम पानी अलग नहीं कर रहे हूं लेकिन अगर हम स्टफ वाला पराटा बनाते हैं तो इसका मूली का पानी पू कराटा बनाते हैं अब इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी आपको यहां पर पानी डालने की जुरूत नहीं है क्योंकि मूली में इतना पानी है पहले उसी से आटा गुत लेजिए अगर हमको लगता है बाद में तो हम थोड़ा सा और डाल लेंगे अगर आप लोग नए है मेरे चैनल पे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे नोटिफिकेशन बटन को क्लिक कर लीजे ताकि आपको मेरे सारी नईव वीडियो मिलते रहें वर्किंग मॉम्स के लिए रैसेपीज और बच्चों को घर पे कैसे पढ़ाना है वीडियो शेय विल पाऊगे तो आप देख सकते हो इतना ही मिंस की consistency रखनी है तो पानी मैंने एक लिए तो बहुत ही कम पानी लगा है मैं आपको दिखाती हूँ फिर इस डो को अकर आप चाहो तो पांस से दस मिरट सेट करने के लिए रख सकते हो देखेए पानी आप बहुत ही कम लगा ह है अप्रोक्स चार से पांच चमच पानी ही लगा होगा तो ये डो तैयार हो गया है अब हम बस छोटी-छोटी लोई बना लेंगे और पराटा आपने अकॉर्डिंग बेल लेंगे अब पराटा आप चाहो तो सरकल जैसा बना लीजे जो सेफ आपको पसंद हो तो थोड़ा सा हम आठा लगा लेंगे आठा लगाने के बाद हम इसको बेल लेंगे तो मैं यहाँ पर सरकल वाला सेफ ही बनाने वाली हूँ आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो जैसा आपको सेफ बनाना है तो आप लोग अगर नए हैं मेरे चैनल पे तो प्लीस चैनल को यह वीडियो शेयर करती है आप मेरे इस चैनल पे देख सकते हो क्योंकि मैं भी वर्किंग हूँ मुझे पता है कि लिटिल डिफिकल्ट होता है एक साथ तो कोकिंग आंड वच्चे को मानेज करना और ओफिस का काम तो इसलिए मैं वीडियो शेयर करती हूँ हो सकता है आपक इसको हम थोड़ा मतलब मीडियम तू हाइफ लेम पे इसको फ्राइड पकाते है इसको पकने में थोड़ा सा ताइम लगता है बहुत अच्छे से आपको पका ना है दोनों साइट देखिए कलर चेंज हो गया है मैंने इसको पलटा दिया दोनों साइट घी लगा लोगे संदाती और तो आप बच्चों के लिखदे रहा हैं तो आगर हम इस तरीके से चम्मळ से प्रेश करते हुए उसके ना पराटा बहुत जज़दा बनता है त्राइक करके देख लीजीग आप प्रेश करके लेगो ना तो पर बहुत ज़यादा कृस्प Always pan तो वह बहुत अच्छा लगता है by taste and mince देखने में भी देखिए यहां पर पराटा बनके तयार हो गया है इसी तरीके से मैं सारे पराटेस बना लूँगी और बस healthy और tasty पराटो का enjoy करूँगी यह बहुत ही ज़दे healthy होते हैं अगर आप weight loss के लिए कोई recipe देख रहे हैं तो इ कीजिए गाइस थैंक यू टिक किया बाबाई मिलते है नेक्स वीडियो में